नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है boat wave sigma smart watch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेज़न पे और आपको मिलती है केवल वन फोर डबल नाइन में। तो ये है कॉलिंग स्मार्ट वॉच जिसकी कॉलिंग रेंज है 10 मीटर, मतलब कि आपके स्मार्ट वॉच और फोन के बीच में 10 मीटर या उससे कम का डिस्टेंस होगा तभी आपकी वॉच में कॉल का फीचर काम करेगा। इसमें है 2.01 इंच का big LCD display, 550 nits peak brightness के साथ। इसके अलावा इसमें है heart rate and SpO2 sensor, 700 plus active mode, live cricket score, music and camera control, voice assistant और ये है IP67 water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो जो स्मार्ट वॉच है काफी लाइट वेट है, इसकी बॉडी है प्लास्टिक की और इसका वेट है केवल 45 ग्राम। हालांकि इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। आपको मिलते हैं सिलिकॉन के स्ट्रैप्स 22 mm के जो अच्छी क्वालिटी के हैं। ऊपर में है एक मेटालिक बकल और दो स्ट्रैप्स होल्डर। बटन के ऊपर है माइक और इस साइड में है स्पीकर। बैक में है 2 pin charging slot, SpO2 and heart rate sensor. आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को इंसर्ट करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और होल में अलाइन करना है इस तरीके से। बात करते हैं Battery और Charging की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है 220 एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर, आपको मिलेगा 5 दिन का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा 1 से 2 दिन का बैटरी बैकअप। Charging करने के लिए आप 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है, जब लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है बोट क्रेस्ट। तो बोट क्रेस्ट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन, स्वाइप कीजिए, फिर कीजिए गेट स्टार्टेड। आपको अपने फोन नंबर को एंटर करना है, बॉक्स में टिक करना है और करना है सेंड ओटीपी। इसके बाद आपके नंबर पे जाएगा एक ओटीपी, आपको उस ओटीपी को एंटर करना है और करना है नेक्स्ट, फिर करना है कंटिन्यू टू पेयरिंग। अपने फोन में ब्लूटूथ को ऑन कीजिए, इसके बाद कीजिए grant permission while using the app, allow, allow. फिर आपको टैप करना है वेव पे और यहाँ पे होगा वेव सिग्मा, ये रहा, आपको इस पे टैप करना है, कंटिन्यू कीजिए और यहाँ पे आपको शो करेगा सिग्मा, इस तरीके से इस पे टैप कीजिए। तो आपकी वॉच सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है आपके फोन के साथ। आपको करना है गेट स्टार्टेड। डिसेबल Battery पे टैप कीजिए, कंटिन्यू टू होम पेज। फिर आपको मिलेगा ये पॉपअप जहां पे लिखा होगा एक्शन रिक्वायर्ड, आपको अलाउ पे टैप करना है। कॉल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए।
बोट क्रेस्ट को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए, एसएमएस को भी ऑन कीजिए और ऐप नोटिफिकेशन को भी ऑन कीजिए। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपके स्मार्ट वॉच में, आपको इन ऐप्स को ऑन करना है टिक करके इस तरीके से। फिर आपको करना है सेव चेंजेस, ओके। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का रिमाइंडर। यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम है, नंबर शो होगा। आपकी वॉच में बजेगी Ringtone और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट। अगर आपको Ringtone को म्यूट करना हुआ तो आपको करना है बटन पे प्रेस, जो Ringtone होगी म्यूट हो जाएगी आपकी वॉच में। आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शंस, इस कॉल को आंसर करने का, इसे कट करने का और जो भी आपने रिप्लाई सेट किया है क्विक रिप्लाई आपके ऐप में वो यहाँ पे शो करेंगे। तो जैसे आप एरो पे टैप करोगे आपको शो करेंगे ये रिप्लाई जो आपने सेट किए। आपको जिस रिप्लाई को सेंड करना है आपको इस पर टैप करना है, सामने वाले को जाएगा वो एसएमएस और आपका कॉल हो जाएगा कट। अगर आपने अपने कॉल को आंसर कर दिया तो आपको अब मिलेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शंस। इस कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का, तो आप एरो पे टैप करके कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। इसके बाद है यहाँ पे कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, तो जो कॉल है अब चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो फोन में चले तो आपको इस पे टैप करना है। जो कॉल है स्विच हो चुका है फोन में। अगर आपको वापस आना है वॉच में तो आपको इस पे टैप करना है। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर पाओगे, watch to phone, phone to watch. हालांकि माइक को म्यूट करने का ऑप्शन नहीं है, अगर आपको म्यूट करना हो तो आपको फोन से ही म्यूट करना पड़ेगा। ये रहा म्यूट का ऑप्शन। अब फिलहाल हम करेंगे इस कॉल को कट यहाँ से। अगर आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना चाहते तो आप अपनी वॉच में कॉल के फीचर को ऑफ भी कर सकते हो। आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा सिग्मा, आपको इस पर टैप करना है। फिर इसके बाद अगर आपकी वॉच में कोई भी कॉल आएगा तो आपको उसका रिमाइंडर तो शो करेगा, लेकिन अब आप उसे अपनी वॉच में रिसीव नहीं कर पाओगे। आपको मिलेगा इस तरीके से कॉल का रिमाइंडर। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो होगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट और यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, इस कॉल को कट करने का, जो प्रीव्यू है इसे रिमूव करने का, या इसे साइलेंट करने का, मतलब कि Vibration को ऑफ करने का, और ये है रिप्लाई को सेंड करने का ऑप्शन। जो भी आपने रिप्लाई सेट की है यहाँ पे शो करेंगे, टैप कीजिए जिसे सेंड करना है उसे इस तरीके से। तो आप सभी ऑप्शंस का यूज कर पाओगे, हालांकि आप अपने कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे। अगर आपको अपने कॉल को रिसीव करना है तो सिग्मा पे टैप करके आपको करना है इसे कनेक्टेड, उसके बाद आप अपनी वॉच में कॉल को फिर से रिसीव कर पाओगे। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा एसएमएस का प्रीव्यू। जब एसएमएस आएगा तब आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच में होगा Vibration. यहाँ पे आपको मैसेज का कंटेंट शो नहीं करेगा। अगर आपको मैसेज का कंटेंट देखना हुआ तो आपको जाना होगा होम पेज पे और करना होगा स्वाइप राइट। यहाँ पे आपको शो करेगा एसएमएस का कंटेंट, टैप कीजिए तो कॉन्टैक्ट का नाम, टाइम और यहाँ पे होगा मैसेज का कंटेंट। हिंदी फॉन्ट और इमोजी सपोर्ट नहीं करते और आप इस तरीके से मैसेज के रीड कर पाओगे छह से सात लाइन मैक्सिमम। यहाँ पे आपको शो करेंगे आपके पिछले आठ मैसेज, आप सभी को यहाँ पे रीड कर पाओगे ओपन करके इस तरीके से। अगर आपको सभी को एक साथ करना हो क्लियर तो यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन, सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप टेक्स्ट आता है तो कैसे शो करेगा आपकी वॉच में।
तो व्हाट्सएप टेक्स्ट आ चुका है। इस तरीके से आपको मिलेगा व्हाट्सएप का प्रीव्यू। यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो होगा, टाइम और ये है मैसेज का कंटेंट। इस तरीके से आप उसे रीड कर पाओगे। अगर आपने यहाँ पर लिखना मिस कर दिया तो होम पेज पे कीजिए स्वाइप राइट और यहाँ पे होगा WhatsApp Message. इससे टैप करके आपको ओपन करके रीड करना है। इस तरीके से व्हाट्सएप में भी शो करेंगे मैक्सिमम छह से सात लाइन। अगर आपको व्हाट्सएप से कोई भी वॉइस कॉल या वीडियो कॉल आता है तो उसका भी आपको मिलेगा रिमाइंडर आपकी वॉच में। फिर इसके बाद आपको नीचे मिलेगा माय वॉच का टैब, आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे सबसे पहले वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन, आपको चेंज वॉच फेस पे टैप करना है। तो यहाँ पे है टोटल 106 वॉच फेसेस और यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग कैटेगरीज। अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना है तो आपको इस पर टैप करना है। जैसे कि मुझे मान लेते हैं डाउनलोड करना है इस वॉच फेस को, तो मैं इस पर टैप करूंगा और करूंगा अपडेट। इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। ओके कीजिए, लेटर। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे मिलेगा माई क्रिएशन का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए, क्रिएट वॉच फेस पे टैप कीजिए, बैकग्राउंड पे टैप करके आपको गैलरी को ओपन करना है। जिस किसी फोटो का आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। फिर आप इसे कर सकते हो रोटेट, इसके अलावा आप इसे मिरर भी कर सकते हो यहाँ से। फिर कीजिए सेव। टाइम पे टैप करके आप दो तरीके से टाइम फॉर्मेट को शो कर सकते हो। एक तो होता है डिजिटल जो शो कर रहा है, एक होता है एनालॉग। डिजिटल में भी आप जो फॉन्ट स्टाइल है उसे चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जो फॉर्मेट है टाइम का उसे भी चेंज कर सकते हो और जो फॉन्ट साइज है उसे भी चेंज कर सकते हो और फॉन्ट का जो कलर है उसे भी आप चेंज कर सकते हो। फिर आपको टिक पे टैप करना है। इस तरीके से आपको टाइम शो करेगा और आप इस टाइम को अपने हिसाब से जहां पे चाहे वहां पे प्लेस कर सकते हो फ्रीली। इस तरीके से अगर आपको किसी भी एलिमेंट को रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर टैप करके जो डिलीट का आइकन होगा उस पर टैप करना है रिमूव करने के लिए। हम अब सेट करेंगे यहाँ पे एनालॉग और यहाँ पे है अलग अलग स्टाइल। आपको जो स्टाइल रखनी है एनालॉग के लिए उस पर टैप कीजिए, टिक कीजिए। यहाँ पे आपको इस तरीके से एनालॉग क्लॉक स्टाइल शो किया जाएगा। फिर यहाँ पे जो सभी एलिमेंट्स है आप उन सभी एलिमेंट्स को शो कर सकते हो अपनी वॉच फेस पे, जैसे कि date, steps, distance, calorie, heart rate, battery. मैं यहाँ पे शो करूंगा डेट, स्टेप्स और बैटरी। तो आपको डेट पे टैप करना है। आप फॉन्ट स्टाइल को चूज कर सकते हो यहाँ से। इसके अलावा जो फॉर्मेट है डेट का उसे भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। फॉन्ट की स्टाइल चूज कीजिए, कलर चूज कीजिए, टिक कीजिए। इस तरीके से आपको डेट शो की जाएगी। आप इसे प्लेस कर सकते हो अपने हिसाब से जहां पे चाहे वहां पे। फिर अब मैं यहाँ पे स्टेप्स और बैटरी लेवल शो करूंगा। तो आप स्टेप्स को इनेबल कर सकते हो। तो आपको जो फोन की स्टाइल है उसे चेंज करना है, साइज को, इसके अलावा फोन के कलर को। फिर आपको टिक पे टैप करना है। इस तरीके से आपको शो करेंगे ये स्टेप्स, आप देख पा रहे हो। इसके बाद बैटरी के लिए बैटरी पे टैप कीजिए। फिर आपको कलर चूज करना है बैटरी के लिए। इसके अलावा फॉन्ट स्टाइल और यहाँ पे फॉन्ट साइज, टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आपको शो किया जाएगा बैटरी लेवल। आप इस जहाँ पे चाहे वहाँ पे प्लेस कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको करना है सेव, अप्लाई now.
इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे और काफी अच्छे से उसे कस्टमाइज भी कर पाओगे। तो जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और ऐसे स्वाइप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। जिस वॉच फेस को सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। आप अपनी वॉच में एक साथ एट वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि पहले सेवन वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। तो लास्ट वाला होता है एट नंबर का वॉच फेस, बस उसी को आप चेंज कर पाओगे। इसके बाद है वॉच सेटिंग्स, तो आपको इस पर टैप करना है। सबसे पहले है वॉच फीचर्स, टैप कीजिए। इसमें सबसे पहले है ऑटो मॉनिटरिंग हार्ट रेट, मतलब कि ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आपने इसे ऑन किया है और मान लेते हैं आपने टाइमर सेट किया है थर्टी मिनट, मतलब कि अब आपकी वॉच में हर आधे घंटे के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। टाइमर आप जितना कम रखोगे उतना कम बैटरी बैकअप आपको मिलेगा आपकी वॉच में। अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको सेट करना है सिक्सटी मिनट पे, या आप इसे ऑफ भी कर सकते हो। ऑफ करने का मतलब है कि अब आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा। हालांकि आप जब चाहे तब अपनी वॉच में बड़ी आसानी से हार्ट रेट मेजर कर सकते हो मैन्युअली। आपको करना है सेव, ओके। आगे है अलार्म। आप जो अलार्म है अपने ऐप से भी सेट कर सकते हो, हालांकि हम सेट करेंगे अपने वॉच के जरिए। इसके बाद है सेडेंटरी रिमाइंडर। तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे ही बैठे हो आइडली, एक घंटे के दौरान ना आप चले ना आप उठे, तो आपको हर घंटे आएगा आपकी वॉच में एक अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो अगर आप ऐसा रिमाइंडर चाहते हो अपनी वॉच में तो आपको इसे ऑन करना है और यहाँ पे start time end time set करना है। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में ये रिमाइंडर आएगा। आपको फिर करना है सेव, ओके। आगे है Nudges. तो अगर आपको Nudges को ऑन करना है तो इसे ऑन कीजिए, और अगर आपको चाहिए Vibration तो इसे भी ऑन कीजिए। इसका मतलब क्या होगा, आपने जो भी सेट किया होगा गोल, जैसे कि आपका डेली गोल कितना है, रोज आप चलना चाहते हो पांच हजार स्टेप्स, तो अगर आपके फाइव थाउजेंड स्टेप्स कंप्लीट नहीं हुए हैं तो आपको मिलेगा Nudges, मतलब कि Vibration होगा आपकी वॉच में कि आपका जो गोल है इनकम्प्लीट है, उसे कंप्लीट करना चाहिए। इस तरीके से आपको मिलेगा Nudges। तो आपको अगर करना है इसे तो सेव पे टैप कीजिए, ओके कीजिए। इसके बाद है बीटी कॉलिंग, तो आपको इस पे टैप करना है। फिर इसके बाद है योर कॉन्टैक्ट्स, तो आपके ट्वेंटी कॉन्टैक्ट्स आप ऐड कर पाओगे अपनी वॉच में, तो आपको इस पे टैप करना है। Add Contacts पे टैप कीजिए। आपको जिस किसी कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना है उसके सामने बॉक्स होगा, उसमें आपको टिक करना है इस तरीके से। तो मैंने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर दिया है। फिर आपको करना है सेव, ओके। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट्स को रिमूव करना हुआ तो बिन के आइकन पे टैप कीजिए। अगर आपको ऐड करना हुआ किसी और कॉन्टैक्ट्स को तो ऐड पे टैप कीजिए। सेव करने के लिए बैक जाइए। आगे है Find My Watch, तो आप इस फीचर के जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पे रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी दो चीजें। आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट पंद्रह सेकंड के लिए।
हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। इसके बाद नोटिफिकेशन जो हम पहले ही ऑन कर चुके हैं। बैक जाओगे तो आगे है Watch Control, टैप कीजिए। सबसे पहले है DND, तो आप यहाँ से DND को ऑन कर सकते हो दो तरीके से। अगर आप DND ऑन करोगे तो ये ऑल द टाइम ऑन रहेगा, मतलब कि जब तक कि आप इसे ऑफ नहीं करोगे तब तक DND ऑफ नहीं होगा। और DND ऑन करोगे मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल शो नहीं करेंगे। अगर आपको इसे सेट करना है टाइम के हिसाब से तो आपको शेड्यूल पे ऑन करना है। टाइम सेट कीजिए, जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में DND काम करेगा। इसके बाद है क्विक रिप्लाई, तो आपकी वॉच में जब भी कोई कॉल या एसएमएस आएगा तो उसके लिए आप सेंड कर पाओगे रिप्लाई को, तो आपको इस पर टैप करना है। इसे ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, ओके कीजिए। परमिशन पे टैप करके आपको एसएमएस को ऑन करना है। एसएमएस अलाउ कीजिए, बैक जाइए, फिर से इसे ऑन कीजिए और यहाँ पे है मैनेज क्विक रिप्लाई, टैप कीजिए। आप यहाँ पे मैक्सिमम पांच रिप्लाई को ऐड कर पाओगे, पहले से हालांकि ऐड किए गए हैं। हालांकि अगर आपको इनमें से किसी को एडिट करना हुआ तो आपको पेंसिल के आइकन पे टैप करना है, फिर आप इसे इरेज करके अपने हिसाब से कोई भी रिप्लाई ऐड कर पाओगे। मैक्सिमम यहाँ पे सपोर्ट करेंगे सिक्सटी कैरेक्टर्स। जैसे कि मुझे ऐड करना है I will call you in ten minutes, इस तरीके से आप कोई भी रिप्लाई ऐड कर पाओगे अपने हिसाब से। फिर करना है सेव और फिर कीजिए सेव, ओके। इसके बाद भी करना है आपको सेव, ओके। आगे है वेकअप जेस्चर, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। जब भी आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आपको इसे ऑन करना हुआ तो आपको अपनी वॉच को ऊपर की ओर रेस्ट करना है, आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। तो आप इसे दो तरीके से यूज कर सकते हो, एक तो शेड्यूल के हिसाब से टाइम सेट करोगे उस टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। अगर आपको इसे हमेशा के लिए यूज करना है तो सेट कीजिए पहले पे, मतलब कि हमेशा के लिए रेस्ट वेक का फीचर काम करेगा। फिर करिए सेव। डिस्टेंस आपको किलोमीटर पे ही सेट करना है। और ये है टाइम फॉर्मेट, आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते, जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो टाइम फॉर्मेट है उसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे है दो ऑप्शन, ट्वेल्व आवर और ट्वेंटी फोर आवर। आपको जो टाइम फॉर्मेट सेट करना है उस पर सिलेक्शन कीजिए, फिर कीजिए ओके। बैक जाओगे तो फिर यहाँ पे है सिस्टम सेटिंग्स और इसमें है लिंक्ड एप्लीकेशन और यहाँ पे आपको मिलेगा ऑप्शन गूगल फिट का, मतलब कि इस बोट क्रेस्ट ऐप में आपका जो भी एक्टिविटी और हेल्थ डेटा है उसे अगर आप सिंक करना चाहते हो आपके गूगल अकाउंट के साथ तो आपको टैप करके करना है कनेक्ट टू गूगल फिट। अब बात करते हैं फिटनेस के पेज की, तो आपको फिटनेस पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी डेटा और आप यहाँ से डेट को भी चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे शो करेंगे आपके स्टेप्स, आपका स्लीप डेटा। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको अपनी वॉच को सोने के दौरान पहने रखना है। और आप अपनी वॉच में जो भी वाइटल मेजर करोगे जैसे कि आपका हार्ट रेट, एसपीओ और स्ट्रेस, तो आपको शो करेगा यहाँ पे वाइटल डिटेल में, जैसे कि ये है heart rate, sleep data, SpO2 और स्ट्रेस लेवल। आप इन डेटा को अलग अलग डेट के हिसाब से भी चेक कर सकते हो, डेट को चेंज करके।
और आप जो भी वर्कआउट करोगे आपकी स्मार्ट वॉच में, अगर आपको उस वर्कआउट का डेटा देखना हुआ तो जाना है फिटनेस में और यहाँ पे होगा एक्टिविटी हिस्ट्री, टैप कीजिए, आपके सारे वर्कआउट यहाँ पे शो करेंगे। माई वॉच में अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे शो किया गया है कि आपको किस तरीके से 700 प्लस एक्टिविटी को ऐड करना है, तो आपको टैप करना है, डन कीजिए। यहाँ पे शो करते हैं 20 वर्कआउट मोड और आपकी वॉच में भी शो करेंगे यही सेम 20 वर्कआउट मोड। हालांकि यहाँ से आप किसी को भी रिप्लेस कर सकते हो। तो आपको रिप्लेस वॉच एक्टिविटीज पे टैप करना है। मान लेते हैं आपको हाइकिंग के प्लेस पे ऐड करना है किसी और एक्टिविटी को, तो आपको हाइकिंग पे टैप करना है और यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग कैटेगरी। आपको कैटेगरी को ओपन करना है, जैसे कि स्पोर्ट्स में, तो स्पोर्ट्स को ओपन कीजिए। आपको जिस स्पोर्ट्स को ऐड करना है उस पर टैप कीजिए, जैसे कि मुझे ऐड करना है बॉलिंग क्रिकेट, टैप कीजिए, ओके कीजिए। तो आप जाओगे एक्टिविटी में तो आप देखोगे अब आपको जो 20 वर्कआउट है उसमें जो हमने ऐड किया है बॉलिंग वाला वो शो करेगा। ये रहा स्पोर्ट्स में। तो आपके पास है 700 प्लस ऑप्शंस, लेकिन आप ऐड कर पाओगे एक साथ केवल 20 वर्कआउट मोड को आपकी वॉच में। सेव करने के लिए बैक जाइए और अगर आपको अपनी वॉच में क्रिकेट और फुटबॉल के लाइव स्कोर को देखना हुआ तो आपको स्पोर्ट्स स्कोर पे टैप करके सबसे पहले इसे इनेबल करना है। तो करेंगे हम enable now. Enable score push to watch पे ऑन कीजिए। इसके बाद आपको ओके करना है, Vibration को भी ऑन करना है तो ऑन कीजिए। तो आज कौन कौन सी मैचेस प्ले हो रही है यहाँ पे शो किया जाएगा। फिर आप टैप करके उसे इनेबल कर सकते हो, उसी मैच का स्कोर शो करेगा आपकी वॉच में। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी स्मार्ट वॉच को सेटअप कर लिया है। अब हम देखते हैं आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है एक बटन जिसके है 4 फंक्शंस। तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको इसे ऑन करना हो तो आपको बटन पे प्रेस करना है डिस्प्ले को ऑन करने के लिए। होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे मेन मेनू को। ये है मेन मेनू। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो वहां से अगर आपको स्टेप बाय स्टेप बैक जाना हो तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको इस तरीके से करना है swipe right step by step back जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस इस वॉच को रिस्टार्ट करने के लिए और इसे स्विच ऑफ करने के लिए। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा Control Center, ऊपर में है बैटरी लेवल परसेंट में, फिर डेट है डे। सबसे पहला टॉगल है DND का, तो आप यहाँ से वन टैप में DND को ऑन ऑफ कर पाओगे। अगर आपने DND को ऑन कर दिया मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल्स नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या Vibration प्ले नहीं होगा। बाद में है Alarms को ऐड करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से एक साथ 5 अलार्म को ऐड कर पाओगे। प्लस के साइन पर टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए आवर मिनट, इसके बाद नेक्स्ट कीजिए। कौन से दिन को आपको अलार्म को प्ले करना है, आप कौन दिन को चूज करना है, फिर करना है टिक पे टैप। आप यहाँ से अलार्म को टैप करके उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा टाइम पे टैप करके आप उसे चेंज भी कर सकते हो या इसे आप डिलीट भी कर सकते हो। जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में Vibration के साथ। इसके बाद है फाइंड माई फोन, तो आप इस टॉगल के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी।
स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। फिर है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टॉगल, तो आप यहाँ से ब्राइटनेस को एरो पे टैप करके एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। फिर आगे है सेटिंग्स, इसमें सबसे पहले है वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी वॉच फेस को स्वाइप करके चेंज कर सकते हो। सेट करने के लिए टैप कीजिए। आगे है स्क्रीन स्लिप, मतलब कि स्क्रीन टाइम आउट, तो यहाँ पे है पांच सेकंड से लेकर मैक्सिमम ट्वेंटी सेकंड तक ऑप्शन। मान लेते हैं मैंने सेट किया है पांच सेकंड, तो इसका मतलब क्या है, मेरी वॉच में डिस्प्ले अब पांच सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। इस तरीके से डिस्प्ले को आपको कितने टाइम के लिए ऑन रखना है उसे कहते हैं स्क्रीन स्लिप। आगे है Ringtone, तो इसमें आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस। पहला है साइलेंट मोड, तो अगर आप चाहते हो जब भी कोई कॉल आए आपकी वॉच में तो Ringtone ना बजे तो आपको सेट करना है साइलेंट मोड पे। लेकिन अगर आप चाहते हो Ringtone बजे आपकी वॉच में कॉल आने पे तो आपको इसे ऑफ करना है। और यहाँ पे आपको मिलेंगे Ringtone को सेट करने के लिए दो ऑप्शन, एक है ड्रीम, एक है काम। जो सेट करनी है उसे सेट कीजिए, ओके कीजिए। आगे है Wake Gesture, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो आप यहाँ से दो तरीके से इसे यूज कर पाओगे, एक तो ऑल डे हमेशा के लिए, या फिर आप इसे टाइम के हिसाब से भी यूज कर सकते हो। शेड्यूल पे टैप कीजिए और आपको यहाँ पे टाइम सेट करना है, स्टार्ट टाइम एंड टाइम। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा आपकी वॉच में। हालांकि मैं अब सेट करूंगा ऑल डे पे हमेशा के लिए। फिर है Vibration की इंटेंसिटी को चेंज करने का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, स्ट्रॉन्ग, सॉफ्ट या नन। अगर आपको Vibration नहीं चाहिए तो सेट कीजिए नन पे। अगर आपको भारी Vibration चाहिए वॉच में तो करिए स्ट्रॉन्ग, अगर आपको चाहिए हल्का सा तो रखिए सॉफ्ट पे, ओके। फिर आप DND को यहाँ से भी ऑन कर पाओगे दो तरीके से, एक तो ऑल डे हमेशा के लिए, या फिर आप इसे टाइम के हिसाब से भी यूज कर पाओगे। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान DND काम करेगा आपकी वॉच में। सिस्टम में आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, इस वॉच को रिस्टार्ट करने के लिए, स्विच ऑफ करने के लिए और इसे रिसेट करने के लिए। फिर है डाउनलोड ऐप, तो जो बोट क्रेस्ट ऐप हमने डाउनलोड किया है उसका क्यूआर कोड दिया गया है, हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया तो इसे स्कैन करने की जरूरत नहीं है। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप लेफ्ट तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट, जैसे कि ये है आज की एक्टिविटी, मतलब कि आज के स्टेप्स, कैलोरी, डिस्टेंस। इसके आगे है एसपीओ को मेजर करने का ऑप्शन, तो आप मेजर पे टैप करके कर पाओगे एसपीओ को मेजर। सेम तरीके से आगे है हार्ट रेट मेजर करने का ऑप्शन, तो आपको करना है मेजर पे टैप। इसके आगे है स्लीप डेटा, तो आप कितना टाइम सोए और आपके अलग अलग स्लीप स्टेज यहाँ पे शो करेंगे टाइम के साथ। इसके आगे है म्यूजिक प्लेयर, तो म्यूजिक का नाम शो करेगा, फिर प्ले, प्रीवियस, नेक्स्ट और वॉल्यूम कंट्रोल, तो प्ले कीजिए, प्रीवियस, नेक्स्ट, वॉल्यूम कंट्रोल यहां से आप कर सकते हो, वॉल्यूम डाउन और वॉल्यूम अप।
Music जो है प्ले हो रहा है मेरे फोन में और हमेशा फोन में ही प्ले होगा, हालांकि आप यहाँ से उसे कंट्रोल कर सकते हो। इस वॉच में म्यूजिक प्ले नहीं होता। इसके आगे है नोटिफिकेशन, तो आप यहाँ से रीड कर पाओगे अपने मैसेज को। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप अप तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्रिकेट स्कोर। तो जो भी क्रिकेट मैच आपने चूज किया है उसका स्कोर आपको यहाँ पे शो किया जाएगा और जो भी टाइम इंटरवल आपने सेट किया है उस टाइम के हिसाब से आपको मिलेगा क्रिकेट स्कोर का अलर्ट आपकी वॉच में। अब बात करते हैं मेन मेनू की, तो आपको बटन पे प्रेस करना है। यह है मेन मेनू। सबसे पहले है कॉल का फीचर, तो आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, जो भी आपने कॉन्टैक्ट्स को ऐड किया है आपको शो करेंगे फोन बुक में, टैप कीजिए। ये कॉन्टैक्ट्स आपने ऐड किए थे ऐप में, अब यहाँ पे शो कर रहे हैं। आप इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को कॉल कर सकते हो, बस आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। फिर ये डायलर, तो आप यहाँ से किसी भी नंबर को डायल करके काफी आसानी से कॉल कर सकते हो वन टैप में। फिर ये है कॉल हिस्ट्री, तो आपको यहाँ पे शो करेंगे आपके पिछले कॉल्स टाइम के साथ। अगर आपको इन्हें फिर से कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉल रिकॉर्ड को करना है डिलीट, तो आपको करना है इस तरीके से क्लियर स्वाइप करके। फिर ये है एक्टिविटीज, जो भी पंद्रह एक्टिविटी आपने सेट किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। तो आपको अगर इनमें से किसी को भी स्टार्ट करना हो तो आपको उस पर टैप करना है, इस तरीके से गो कीजिए। तो यहाँ पे शो होगा आपका वर्कआउट टाइमर, कैलोरी एनर्जी और ये है म्यूजिक कंट्रोल। आप अपने फोन में क्विकली यहाँ से म्यूजिक को कर पाओगे कंट्रोल। इसके अलावा अगर आपको इसे करना हो पोज तो कीजिए स्वाइप, ये हो चुका है पोज। अगर आपको रिज्यूम करना है तो रिज्यूम पे टैप कीजिए। अगर आपको एंड करना है तो कीजिए एंड। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है। और अगर आपका वर्कआउट डेटा सेव होता है तो आपको शो करेगा यहाँ पे एक्टिविटी रिकॉर्ड में। फिर है heart rate, S P two, sleep जो हम देख चुके हैं। आगे है ब्रीदिंग वर्कआउट, तो यहाँ से आपको सेट करना है टाइमर और फिर आपको यहाँ पे स्पीड को सेट करना है, फिर करिए स्टार्ट। फिर यहाँ पे है notification, stop watch, timer, alarm, flash light आप यहाँ से ऑन कर पाओगे वन टैप में इस तरीके से। फिर है कैमरा कंट्रोल, जैसे आप कैमरा पे टैप करोगे तो आपके फोन में ओपन होना चाहिए कैमरा, लेकिन कैमरा ओपन होगा नहीं, उसके लिए आपको बोट ऐप को ओपन करना होगा। उसके बाद अगर आप कैमरा पे टैप करोगे तो आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपको करना है परमिशन को अलाउ। इसके बाद अगर आप टैप करोगे तो आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो। और आप यहाँ पे अपने हिसाब से टाइमर को सेट कर सकते हो। यहाँ पे ऑप्शन एक सेकंड से लेकर टेन सेकंड्स, मान लेते हैं मैंने सेट किया तीन सेकंड्स, इसका मतलब होता है कि अगर मैं फोटो क्लिक करूंगा तो मेरे फोन में तीन सेकंड के बाद कैप्चर होगी फोटो। इसके बाद है music control, find phone settings जो हम देख चुके हैं। और अब है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट, सीरी या बिक्सबी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको इस पर टैप करना है, फिर से टैप कीजिए, कॉल रेलवेज।
Calling railways.
दोस्तों तो ये था boat wave sigma smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।